प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को देखते हैं। एग्जांपल नंबर 34 gravitation के अंदर है। ये आईआईटी ने क्वेश्चन पूछा था हमसे, करा दो बॉडी हैं जिनके मास m1 और m2 हैं, वो प्लेस की गई हैं at a distance r apart. तो let us suppose कि एक मास ऑब्जेक्ट यहाँ पर है, दूसरा मास ऑब्जेक्ट यहाँ पर है, ये है m1 और ये है m2। आपसे कह रहा है two bodies of masses m1 and m2 are placed at a distance small r apart. इनके बीच का जो गैप है ये है स्मॉल are, ठीक है, ये बीच का गैप हो गया। आपसे कह रहा है show that at a at the position where the gravitational field due to them is zero. जिस पोजीशन पर ग्रेविटेशनल फील्ड जीरो होगा वहां पर पोटेंशियल ये निकल कर आएगा। तो let us suppose कि m1 से x distance पर ग्रेविटेशनल फील्ड जीरो होगा, यहाँ पर ग्रेविटेशनल फील्ड जीरो है, ठीक है, इस पॉइंट को आप P point कह दो। तो जब ये पूरा r है और इतना हिस्सा x हुआ तो r में से x को माइनस करेंगे तो बचेगा r minus x, तो ये m2 से गैप आ गया है ना। अब आप कहेंगे सॉल्यूशन में डायरेक्ट बोल दो according to question at point P, P point पर क्या है, ग्रेविटेशनल फील्ड जीरो आ रहा है। इसका मतलब ये हुआ जितना m1 का यहाँ पर फील्ड होगा उतना ही इक्वल एंड अपोजिट फील्ड निकल कर आएगा m2 का यहाँ पर। सो नेट फील्ड जीरो हो जाएगा। और फील्ड कैसे निकालते हैं, फील्ड का फॉर्मूला होता है G M upon small R का स्क्वायर। ये फील्ड है, ग्रेविटेशनल फील्ड, तो ये जीरो है कहाँ पर, पी पॉइंट पर। तो आप कहेंगे according to question at point P gravitational field is zero. जब ग्रेविटेशनल फील्ड is zero है तो निकालो ग्रेविटेशनल फील्ड। तो आप कहोगे पहले m1 की वजह से, तो जी एम वन और नीचे गैप कितना है x, तो इसका स्क्वायर ये बराबर होगा जी एम टू और गैप कितना बचा आर माइनस एक्स, इसका भी स्क्वायर। तो जी से जी कटा, M one upon X square is equal to आ जाएगा M two upon R minus X का होल स्क्वायर। स्क्वायर है, बिल्कुल है, तो एक काम करो आप इसको स्क्वायर को ख़त्म करोगे तो आप ये करोगे, इसको कुछ इस तरह से लिखोगे। चलो मैं प्रॉपर वे में करके दिखा देता हूँ। तो ये हो जाएगा R minus X upon X is equal to ये हो जाएगा M two upon M one, ठीक है। क्योंकि अब ये पूरे पे स्क्वायर है, क्योंकि इस पर भी स्क्वायर था, इस पर भी स्क्वायर था, तो ये M two upon M one, तो R minus X upon X M two upon M one, तो ये हो जाएगा R minus X upon X square root M two upon M one.
तो यहाँ से वैल्यू निकालो r minus x upon x ये आ चुका है। तो आप यहाँ पर इसको ऐसे भी लिख सकते हैं root m two upon root m one. C and D componendo and dividendo theorem लगा दो तो बड़ा आसान हो जाएगा। एक बार ऊपर वाले में से नीचे वाला ऐड कर दो और एक बार ऊपर वाले में से नीचे वाला सब्ट्रैक्ट कर दो। तो खैर ऐसा कोई फ़ायदा नहीं दिख रहा मुझे। तो आप यहाँ से आर माइनस एक्स की वैल्यू निकालें। तो आर माइनस एक्स की वैल्यू जब आप निकालेंगे तो वैल्यू क्या निकल कर आएगी, ये आ जाएगी x square root m two upon m one. ठीक है, यही वैल्यू निकल कर आ रही है, बिल्कुल आ रही है। तो यहाँ से आर माइनस एक्स की वैल्यू निकल कर आ चुकी है एक्स, तो आर की वैल्यू निकालो तो आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक्स उधर जाएगा प्लस का तो कॉमन ले लोगे, इधर से एक्स कॉमन ले ले तो यहाँ से हो जाएगा root m two upon root m one, और जब ये एक्स उधर गया था तो प्लस का हो गया, तो आपने कॉमन ले लिया तो वहाँ पर प्लस का वन बचेगा। तो स्मॉल are की वैल्यू आ चुकी है एक्स, और ये हो जाएगा root m one plus root m two, LCM ले लिया और नीचे रूट एम वन, ये वैल्यू आ चुकी है आर की। तो आर इज इक्वल टू आ गया एक्स। ध्यान से देखते रहो, आप लोग भी प्रैक्टिस करो। आर की वैल्यू निकालनी थी आपने, आर की वैल्यू निकाल ली और एक्स की वैल्यू भी निकालनी है। एक्स की वैल्यू जब निकालोगे तो इसका क्या करना पड़ेगा आपको, एक्स की वैल्यू निकालनी है तो एक काम कर लो, एक्स की वैल्यू निकालने के लिए ये हो जाएगा एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा r square root m one और नीचे हो जाएगा root m one plus root m two. देखो एक्स की वैल्यू क्यों निकालनी पड़ रही है आपको, एक्स की वैल्यू भी निकालनी पड़ेगी। एक्स की वैल्यू के साथ साथ आपको अभी एक काम और करना पड़ेगा, एक्स की वैल्यू भी निकालनी पड़ेगी और आर माइनस एक्स की वैल्यू भी। तो आर माइनस एक्स की वैल्यू भी आपको निकालनी पड़ेगी। तो फिलहाल आपके पास एक्स की वैल्यू है इन टर्म्स ऑफ आर। अब आप करेंगे वन अपॉन एक्स की वैल्यू। नाउ ये क्यों कर रहे हैं, वन अपॉन एक्स क्यों निकालना चाह रहे हैं? वन अपॉन एक्स इसका रेसिप्रोकल मतलब इसका उल्टा, तो ये भी उल्टा हो जाएगा root m one plus root m two upon r square root m one. अच्छा ऐसा क्यों कर रहे हैं हम? क्योंकि हमें आंसर जो है इन टर्म्स ऑफ आर चाहिए, तो आर के ही टर्म में निकालोगे। उल्टा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जब आप आगे जाके ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का फॉर्मूला लगाओगे तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल होता है भाई ये, तो नीचे कहीं ना कहीं वो डिस्टेंस चाहिए जहाँ पर आपको फील्ड निकालना था। जैसे कि इसकी वजह से यहाँ पर पोटेंशियल निकालूंगा तो हो जाएगा माइनस के G M one upon x. तो देखो वन अपॉन एक्स की वैल्यू मैं पहले ही निकाल कर रख लूँ, चाहो तो मत भी निकालो, चाहो तो निकाल लो, कहीं ना कहीं कैलकुलेशन कम होगी, बस ये फायदा है। ठीक है, जरा देखो ध्यान से इसको, वन अपॉन एक्स आ गया। ठीक है, वन अपॉन एक्स के बाद नाउ आप बात करोगे, किसकी बात करोगे, एक्स के थ्रू किसकी बात करोगे, आर माइनस एक्स। तो आर माइनस एक्स कितना हो जाएगा, तो आर में से एक्स को माइनस कर दो, r root m one upon square root m one plus square root m two. ये कर क्यों रहे हैं हम? क्योंकि आर माइनस एक्स इसलिए निकाल रहे हैं क्योंकि आर माइनस एक्स का गैप m2 से उस पी पॉइंट तक का है, इसलिए आप निकाल लें। तो आर माइनस एक्स निकाल लें, ठीक है। तो यहाँ से आर कॉमन ले लूँगा, ब्रैकेट में बचेगा one minus square root m one upon square root m one plus square root m two, ठीक है। एलसीएम ले लो, एलसीएम कितना आ जाएगा, ये आर ऐसे रहेगा, एलसीएम आ जाएगा root m one plus root m two, और ये मल्टीप्लाई कर दो इसके साथ, तो root m one plus root m two और माइनस के root m one. M one से एम वन कट गया तो यहाँ से वैल्यू बचेगी r minus x is equal to, यहाँ से वैल्यू बचेगी स्क्वायर रूट m2 और नीचे बचेगा square root m one plus square root m two. ये आर माइनस एक्स की वैल्यू आ गई, आर माइनस एक्स की वैल्यू आ गई। बाहर आर भी चल रहा है तो ज़रा ये भी ध्यान देना। तो r square root m two upon square root m one plus m two square root में। तो ये आर माइनस एक्स की, चूंकि आपको जब फॉर्मूला लगाना पड़ेगा इसके थ्रू यहाँ पर पोटेंशियल, तो वैल्यू होगी g G M two upon R minus x. तो one upon R minus x की वैल्यू आप निकाल के अलग ही रख लो ताकि आपको इन फ्यूचर काम में आए। तो ये आप निकाल लोगे, कैसे निकालोगे, one upon R minus x, तो इसका भी उल्टा कर दो, तो square root m one plus square root m two. ये सारी काम जो है हम इन फ्यूचर कर रहे हैं, ये आ गया, ठीक है। अब आप बात कर लो पोटेंशियल की, तो आप कहोगे at at point P the potential of the mass bodies, तो आप कहोगे at point P potential due to M one and M two. तो पोटेंशियल निकालना आपको, उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो पोटेंशियल निकालूंगा पहले मैं m1 की वजह से, तो मैं लिखूंगा माइनस के G M one, M one से पी पॉइंट तक का गैप कितना, m1 से पी पॉइंट तक का गैप है एक्स, तो लिखोगे आप माइनस के G M one upon x, फिर माइनस लगा दोगे दूसरा का, दूसरे का पोटेंशियल m2 की वजह से, तो ये हो जाएगा M two G M two upon R minus x, तो माइनस के G M two upon R minus के एक्स। एक काम कर लो आप, यहाँ से माइनस के जी कॉमन ले लो, तो M one upon x plus M two upon R minus के एक्स बचेगा, माइनस का जी कॉमन है, m1 ऐसे ही, m1 ऐसे ही और एक्स नीचे, एक्स नीचे, मतलब वन अपॉन एक्स की वैल्यू रख दो, तो कितनी है square root m one plus square root m two, square root m one plus square root m two, value put करो, Square root m one plus square root m two upon R square root m one, ये तो है। स्क्वायर रूट एम वन कहाँ गया, कहाँ गया, one upon, one upon x की वैल्यू, तो वन अपॉन एक्स कहाँ गया, यही था। Square root m one plus square root m two, square root m one plus square root m two upon R, R M one, ये हो गया। तो ये वन अपॉन एक्स की वैल्यू आपने पुट कर दी एज इट इज मल्टीप्लाई में, क्योंकि वन अपॉन एक्स है, प्लस लगा हुआ यहाँ से एम टू है, और one upon R minus x की वैल्यू भी आपके पास है। One upon R minus x की वैल्यू कितनी है, square root m one plus square root m two और आर एम टू कितना है, square root m one plus square root m two, तो ये हो जाएगा R root square root m two, तो ये एम टू ऐसे ही ब्रैकेट बंद। सॉल्व कर लो, बस यही आंसर आ जाएगा माइनस के जी। ठीक है, देखो इससे इसको काटोगे तो रूट एम वन टाइम्स कट जाएगा, तो ये हो जाएगा रूट एम वन और ये है square root m one plus square root m two, और आर यहाँ भी है यहाँ भी है, तो आपने इसको बाहर ले दिया, प्लस लगा हुआ है, इससे root two, root M two से जब एम टू को काटोगे तो रूट एम टू बार कट जाएगा, तो root m two root m one plus root m two, R बाहर जा चुका है। जब सही करके देख लो इसको, माइनस के G upon R, root M one की मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा M one plus root M one M two plus, तो ये हो जाएगा root M one M two और इसकी मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा ये एम टू। तो वैल्यू जो आ चुकी है वो ये है माइनस के G upon R M one plus M two plus के two root M one M two. यही प्रूफ करना था पोटेंशियल एनर्जी पी पॉइंट पर, potential energy sorry potential at point P, minus के जी अपॉन आर माइनस के G upon R M one plus M two plus के two root M one M two, बिल्कुल यही प्रूफ करना था। तो बड़े सिंपल वे में हो चुका है। अगर बच्चे ये कह रहे हैं कि सर हम तो नहीं निकाल रहे वन अपॉन एक्स, हम तो नहीं निकाल रहे one upon R minus x, तो मत निकालो, छोड़ दो, एक्स की वैल्यू निकालो, सिर्फ आर माइनस एक्स की वैल्यू निकालो। जब फॉर्मूला रखोगे तब भी तो आपको वो चेंजेस करने पड़ेंगे जो मैंने यहाँ पहले ही निकाल कर रख लिए थे, तो आपको फिर आगे मेहनत करनी पड़ जाएगी। खैर डेरिवेशन में कुछ नहीं है, आपको सिंपली दो चार्ज पार्टिकल दे रखे हैं, सॉरी चार्ज पार्टिकल नहीं मास बॉडी है, इन दोनों मास बॉडी से पी पॉइंट पर आपको फील्ड जीरो दे रखा।
उसकी मदद से आपको वहाँ पर पोटेंशियल कैलकुलेट कर लेना। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन बन गया। होप सो क्लियर हो गया। आईआईटी ने इस क्वेश्चन को पूछा गया था। तो सोचो आईआईटी वाला बच्चा या फिर आईआईटी की प्रिपरेशन करने वाले बहुत सारे बच्चे या टीचर्स कितनी फास्ट वे में इसको समझाते होंगे, लेकिन शर्त यही है ना, उनका कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर है और कैलकुलेशन बहुत हाई है, और जो बच्चे सुन रहे हैं क्वेश्चंस को, देख रहे हैं वीडियो को, तो वो भी कहीं ना कहीं अपनी स्पीड हाई रखते होंगे, बेसिक तो उनका बहुत ज़्यादा क्लियर होगा।